आईपीएल का अगला मुकाबला राजस्थान वर्सेस दिल्ली, और ये मुकाबला बहुत अतरंगी होने वाला है क्योंकि ये जो पिच है ये जयपुर की है और आप सभी को पता है कि यहाँ पर सभी लोग क्या बोलने वाले हैं कि इस पिच के ऊपर क्या है, रन कम बनने वाले हैं। लेकिन सही बताऊं यहाँ का जो एवरेज स्कोर है वो है 159 के आसपास का, और अगर राजस्थान यहाँ पर फर्स्ट इनिंग के अंदर बैटिंग करती है तो 180 के आसपास का स्कोर भी आराम से बन सकता है, ठीक है। इसके अलावा जब आप टीम बना रहे हो, टीम के अंदर कौन से प्लेयर रहने जिस सबकी ग्रैंड लीग के अंदर रैंक वन आ सकती है, वो चीजें आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, क्योंकि इस बात को समझना कि राजस्थान कहीं ना कहीं यहाँ पर मुझे स्ट्रॉन्ग लग रही है। वहीं पर अगर आप दिल्ली देखोगे तो दिल्ली के यहाँ पर तीन ऊपर के ऊपर के जो बैट्समैन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद बाकी के प्लेयर इतने कुछ खास नहीं है, अगर वो तीनों आउट हो जाते हैं तो टीम पूरी कोलैप्स हो जाती है, ये सिनेरियो आपने देखा होगा, ठीक है। वहीं पर राजस्थान की बात करें तो कुछ अच्छे प्लेयर हैं, इसके अलावा आपको कुछ इंपैक्ट प्लेयर भी ध्यान रखने पड़ेंगे, वो मैं आपको वीडियो में आगे बताने वाला हूँ कि किस किस प्लेयर पे आप वेटेज दोगे और किस किस प्लेयर पे आप वेटेज नहीं दोगे। इसी के साथ में मैं ये भी बताने वाला हूं कि जो टीमें बनाओगे आप उस टीम का फॉर्मेट क्या रखोगे, स्मॉल लीग के हिसाब से सबसे बेहतरीन फॉर्मेट क्या होगा और ग्रैंड लीग के हिसाब से सबसे बेहतरीन फॉर्मेट क्या होगा। यानी कि एक फॉर्मेट डिसाइड करेंगे ना कि विकेट कीपर आपको किस तरीके से लेना है, बैट्समैन, ऑलराउंडर, बॉलर का सेक्शन आपको क्या लेना है, वो मैं आपको आगे बताने वाला हूं। इसी के साथ में इस वीडियो में गिव भी हो रहा है, लास्ट वीडियो के जो विनर है यहाँ पर देख सकते हो, इन्हें कॉन्ग्रेचुलेशन। आप मुझे Instagram में टेलीग्राम पे मैसेज कर लेना, आपका प्राइस मनी आपको मिल जाएगा। अगर आप भी इनकी तरफ विनर बनना चाहते हो तो इस वीडियो के नीचे आपको अच्छा सा comment करना है, वीडियो को लाइक करना है। इस वीडियो का लाइक टारगेट रखते हैं चार हजार लाइक का, ठीक है, तो जल्दी से पूरा कर लो और साथ में वीडियो पूरी एंड तक देखने के बाद अपने तीन दोस्तों के साथ में वीडियो शेयर कर देना, बस इतना सा करना है। और अगली वीडियो में इस वीडियो का विनर मैं अनाउंस कर दूंगा, ठीक है। साथ में मैं आप सभी के लिए एक ऐसा ऑफर जो कोई भी दूसरी फैंटेसी अब आपको नहीं देने वाली, वो ऑफर है यहाँ पर नो कमीशन कॉन्टेस्ट। ये कॉन्टेस्ट आपको ज्वाइन करना है, कैसे ज्वाइन करोगे, कहां ज्वाइन करोगे, सबकी बातें अपन आगे करने वाले हैं। तो यहाँ पर वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अपन बात करेंगे वेन्यू की, ठीक है, और वेन्यू के साथ में बात करेंगे कि आपको जो टीम बनानी है वो किस तरीके से बनानी है। सबसे पहले तो स्मॉल लीग का समझ लो, आप क्या करोगे कि एक विकेट कीपर यहाँ पर सबसे बेस्ट रहेगा, ठीक है। एक विकेट कीपर साथ में आपके यहाँ पर आप क्या करोगे, चार बैट्समैन लोगे, तीन यहाँ पर ऑलराउंडर लोगे, ठीक है, और तीन यहाँ पर बॉलर लोगे। ये सबसे बेस्ट कॉम्बिनेशन रहने वाला है। अगर यहाँ पर आपको वेटेज देना है तो कहीं ना कहीं राजस्थान की टीम को आप ज्यादा वेटेज दोगे, ठीक है। और ग्रैंड लीग के हिसाब से आपको अलग अलग कॉम्बिनेशन ट्राई करने पड़ेंगे, जिसके ऊपर अपन आगे बात करने वाले हैं। ध्यान से समझना सारी चीजें कि यहाँ पर अगर आप वेन्यू का देखोगे तो 159 का एवरेज स्कोर है, सेकंड इनिंग के अंदर जो एवरेज स्कोर बनता है वो 149 के आसपास का बनता है। फर्स्ट इनिंग के अंदर जो टीम यहाँ पर बैटिंग करती है वो यहाँ पर वन थर्टी टू पर, सॉरी, थर्टी टू परसेंट जीतती है और सिक्सटी एट परसेंट कौन जीतती है, जो फर्स्ट इनिंग के अंदर बॉलिंग करती है। लेकिन ये सिनेरियो यहाँ पर आपको दिख जरूर रहा होगा, आपको समझ में आ रहा होगा कि टॉस जीतने के बाद जो टीम प्रेफर करेगी यहाँ पर जो प्रेफर करेगी वो यहाँ पर करेगी बॉलिंग को, ठीक है। लेकिन एक चीज बता दूं, अगर राजस्थान यहाँ पर अगर पहली बैटिंग करती है, मतलब पहली इनिंग के अंदर बैटिंग करती है, तो वो यहाँ पर जीतने के ज्यादा चांस रखती है कहीं ना कहीं, ठीक है। तो वो सिनेरियो यहाँ पर जो आपको दिख रहा है ये इस काइंड ऑफ, अगर मान लो सीएसके वर्सेस आरसीबी का मैच होता तो अपन इसको कंसिडर करते हैं, पर ये राजस्थान वर्सेस दिल्ली का मैच है, तो ये जो मैच है उस मैच की सिचुएशन के अकॉर्डिंग यहाँ पर अपन टीम को बनाएंगे, ठीक है। एकदम तुक्के के हिसाब से डाटा देख के टीम नहीं बनानी है, टीम आपको बनानी है अपने अंदर से जो फीलिंग आ रही है उसको समझ के, क्योंकि इससे पहले आपने देखा होगा कि जितने मैच अपन ने कवर किए हैं, इससे पहले जो अपने मैच कवर किए थे आपने देखा होगा उसके अंदर क्लीन स्वीप हुई थी, लास्ट मैच में भी अल्ट्रा क्लीन स्वीप विनिंग हुई थी और मेरा प्रॉफिट वगैरह सब कुछ मैंने बता रखा है, टेलीग्राम के ऊपर आप जाके चेक भी कर सकते हो, ठीक है। आगे यहाँ पर पिच की भी देख लेते हैं। पिच की बात करते हैं कि पिच का सिनेरियो क्या रहने वाला है। एवरेज स्कोर जो यहाँ पर बनता है 159 के आसपास का बनता है और एवरेज स्कोर यही रहेगा, पर राजस्थान पहले इनिंग के अंदर बैटिंग करेगी तो एवरेज स्कोर बढ़ सकता है, ठीक है, मैं एकदम क्लियर बता रहा हूँ। देन यहाँ पर बात करें तो ये चालीस परसेंट बैटिंग फ्रेंडली पिच है और साठ परसेंट बॉलिंग फ्रेंडली पिच है। पर एक बात मैंने पहले ही क्लियर कर दी है कि जो इनिशियली मैच होते हैं किसी पिच के ऊपर सीजन की शुरुआत में, जैसे सीजन होगा इसके बाद अपन इसको घुमा देंगे। जैसे मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था लास्ट वीडियो के अंदर कि यहाँ पर आप शुभमन गिल को वेटेज मत दो क्योंकि वो अभी फॉर्म में नहीं है, पर वो बहुत जल्दी अब फॉर्म में आने वाला है। जैसे वो फॉर्म में आएगा, जैसे मैच खत्म हो रहे होते हैं ना, वहां पे प्लेयर बहुत ज्यादा फॉर्म में होते हैं, बड़े प्लेयर, तो उसके इसके अंदर शुभमन गिल अपन वेटेज देंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन बनाएंगे। लेकिन लास्ट मैच के अंदर मैंने बताया था कि उसको ड्रॉप करना, तो आपने नोटिस किया होगा वो ड्रीम टीम के अंदर भी नहीं आया था, ठीक है। तो ये छोटी छोटी बेसिक नॉलेज होती है जो आपको पता होनी चाहिए और ये सारी चीजें यहाँ पर परफेक्ट में आपको मिल जाती है। तो बस लाइक और सपोर्ट कर दो, लाइक करके comment भी कर दो और अच्छा सा आ, कोई comment कर लेना और मेन चीज तो सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। ये सब चीजें तो चलती रहेगी, मैं अपने को फोकस करना है टीम के ऊपर। मैंने क्या बताया कि जैसे पिच होती है वो हर बार नहीं यूज हो रही है इस सीजन में, ठीक है। तो यहाँ पर अभी शुरुआती मैच है तो यहाँ पर रन ज्यादा बन सकते हैं, तो यहाँ पर बॉलिंग फ्रेंडली पिच भले ही हो, पर इनिशियली जो वेटेज मिलता है वो किसको मिलता है, यहाँ पर बैट्समैन को मिलता है। और उसके बाद जैसे जैसे पिच फेवर में होती रहती है, यूज होती रहती है, उसके बाद यहाँ पर जो वेटेज मिलता है वो बॉलर्स को मिलता है, ठीक है। पर इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पर विकेट नहीं गिरेंगे, विकेट भी नो डाउट गिरेंगे। तो विकेट गिरते हैं तो यहाँ पर दोनों को ही बराबर एडवांटेज है, थोड़ा सा फर्क है, जैसे कि फोर्टी फोर परसेंट यहाँ पर स्पिनर को एडवांटेज है और फिफ्टी सिक्स परसेंट यहाँ पर पेसर को एडवांटेज है। पेसर ने यहाँ पर लास्ट दस मैच दस मैच में यहाँ पर बासठ विकेट लिए हैं और स्पिनर ने यहाँ पर अड़तालीस विकेट लिए हैं, ठीक है। टोटल सिनेरियो यहाँ पर देख रहा है, अपने को समझ में भी आ रहा है, पर मेन यहाँ पर आप समझ चुके हो कि दोनों का यहाँ पर बराबर सिनेरियो है, ठीक है। इस काइंड ऑफ एक चेहरे जैसा बन गया स्माइल करता हुआ, अरे चलो ठीक है, ये सब तो होता रहेगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट बात करते हैं कि क्या सिनेरियो है। अब दोनों ही टीमों की यहाँ पर बात करें तो दोनों ही टीमों ने आमने सामने यहाँ पर दस मैच खेले हैं। देखो इससे पुराने मैच देखने का कोई मतलब नहीं, लास्ट के दस मैच का डाटा ही काफी है, ऑल ओवर आइडिया लेना पड़ता है। तो यहाँ पर देखो दिल्ली ने यहाँ पर कितने मैच जीते हैं, सात, और राजस्थान ने कितने मैच यहाँ पर जीते हैं, तीन। अब यहाँ पर आप नोटिस करो दस मैच में कौन जीत रहा है, सात दिल्ली जीत रहा है और तीन यहाँ पर कौन जीत रहा है, राजस्थान। देखिए क्या समझ में आ रहा है कि यहाँ पर दिल्ली जो है वो ज्यादा फेवर कर रही है, यानी कि स्ट्रॉन्ग टीम लग रही है। लेकिन अगर आप टीम को कंपेयर करोगे, अभी लेटेस्ट टीम को प्लेयर कंपेयर करोगे तो आपको साफ समझ में आएगा कि यहां पर राजस्थान इस बार ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, दिल्ली से थोड़ी सी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। रीजन मैं आपको आगे बताने वाला हूं, इंपॉर्टेंट प्लेयर भी बताने वाला हूं, लेकिन सीनियर आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा कि इस चीज के ऊपर, मतलब अगर आपने सिर्फ डाटा देखा होता, करंट सिचुएशन नहीं देखी होती, पुराना डाटा लेके टीम बनाओगे तो आप फ्लॉप हो जाओगे। इसलिए मैं कहता हूं कि जो भी लोग सिर्फ स्लाइड एक्सप्लेन करते हैं वो कहीं से स्लाइड खरीद लेते हैं जिसका कोई मतलब नहीं है। एंड ऑफ then यहाँ पर आपके मेहनत की कमाई लगती है, पैसा आपके लगते हैं, उसका कोई तुक्का नहीं बैठता है, ठीक है। मेन सिनेरियो ये है कि यार अगर आप टीम बना रहे हो तो थोड़ा ढंग से टीम बनाओ, बस ये कहूंगा। सिर्फ डाटा देख के टीम मत बनाओ, कुछ लॉजिक लगाओ और करंट टीम को भी नोटिस करो। जैसे देखा है ना, सात यहाँ पर दिल्ली जीती है लास्ट दस में तो तीन राजस्थान जीती है, बट इस बार राजस्थान थोड़ी ज्यादा फेवर कर रही है, ठीक है।
देन यहाँ पर अगर दोनों टीमों का लास्ट ईयर की अगर बात करें कैसे परफॉर्मेंस थी, एक बार आइडिया लेने के लिए देखना पड़ेगा। तो अपन 8 अप्रैल 2023 के मैच की बात करेंगे, जहां पर इस मैच को राजस्थान ने जीता था सत्तावन रन से, ठीक है। इसके अंदर किसने अच्छा किया था, जोस बटलर ने 79 रन की पारी खेली थी, यशस्वी जायसवाल ने यहाँ पर 60 रन की पारी खेली थी, युजवेंद्र चहल ने यहाँ पर तीन विकेट लिए थे और ट्रेंट बोल्ट ने यहाँ पर तीन विकेट लिए थे। अभी कौन से प्लेयर किस टीम में उसके ऊपर डिस्कस तो करने की जरूरत नहीं, आपको आइडिया है, पर मेन सीनियर अपने को देखने के लिए एक बार आइडिया लेना पड़ेगा, ठीक है। देन यहाँ पर दिल्ली की बात करें तो डेविड वार्नर ने यहाँ पर 65 रन की पारी खेली थी, ललित यादव ने 38 रन की पारी खेली थी, मुकेश कुमार ने दो विकेट लिया था और कुलदीप यादव एक विकेट लिया था, ठीक है। वो कहीं ना कहीं कुलदीप यादव थोड़ा इंपॉर्टेंट प्लेयर भी है अभी के तौर पर, तो अपन इसको थोड़ा सा वेटेज दे सकते हैं बॉलर्स में से, ठीक है। देन दोनों टीमों की बात करें जीतने के चांस कितने, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट के। अगर फर्स्ट इनिंग के अंदर राजस्थान बैटिंग करती है तो वो ज्यादा रन बना दे तो यहाँ पर उसके थोड़े से फेवर चांस बढ़ जाते हैं। बट अगर लास्ट मैच की बात करें तो दिल्ली अपना लास्ट मैच हारी हुई है और राजस्थान अपना लास्ट मैच यहाँ पर जीती हुई है, ठीक है। अब यहाँ पर अपन सिंपल आते हैं टीम के ऊपर के राजस्थान की टीम से कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट है और किस पे अपने को वेटेज देना है। तो यहाँ पे समझना कि राजस्थान की टीम से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो कौन कौन है, यशस्वी जायसवाल है और इसके अलावा जोस बटलर है, ठीक है। ये दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं। लेकिन मेन सीनियर एक बार देखना कि अगर आप यहाँ पर देखोगे तो फॉरेनर प्लेयर यहाँ पर आपको तीन दिख रहे होंगे, ठीक है। किसी टीम के अंदर अगर तीन फॉरेनर प्लेयर होते हैं तो जो एक्स्ट्रा होता है वो प्लेयर कहां से होता है, इंपैक्ट प्लेयर से होता है, यानी कि वो इंपैक्ट प्लेयर से खेलने के लिए आएगा डेफिनेटली। तो यहाँ पर आप देखो बर्गर यहाँ पर है, ये लास्ट मैच के अंदर भी इसने बहुत अच्छा किया था, वो सबने नोटिस की थी, तो कहीं ना कहीं इंपैक्ट प्लेयर से होगा और अगर ये खेलने के लिए फिर से आता है तो अपने को इसको वेटेज देना है, ठीक है। इसने अच्छी पॉइंट्स दे रखी है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो। और किसी जैसे राजस्थान की बात नहीं करें, किसी भी एक जेन्युइन टीम की अगर बात करें, मतलब नॉर्मल से किसी अदर टीम की, अगर तीन यहाँ पर फॉरेनर प्लेयर हो तो इसका मतलब एक जो प्लेयर होगा वो कहीं ना कहीं बॉलर होगा और वो खेलने के लिए आएगा, ठीक है। तो उस केस के अंदर उस बॉलर पे वेटेज देना एक समझदारी भरा डिसीजन होता है, क्योंकि यहाँ पर सामने वाली टीम को भी पता है कि भाई ये विकेट ले सकता है इसलिए उसको ले रहे हैं। मतलब कोई बैट्समैन ऐसा होगा जिसको हटा नहीं पा रहे होंगे, उसकी जगह उनको एक बॉलर रखना होगा, तो डेफिनेटली यहाँ पर इंपैक्ट प्लेयर में उस प्लेयर को थोड़ा सा वेटेज दिया जाता है, ठीक है। तो ये चीज का थोड़ा सा ध्यान रखना। देन यहाँ पर आप समझ चुके हो किसी इसको वेटेज देना। संजू सैमसन परफॉर्मेंस अभी इतनी कुछ खास नहीं, एवरेज ही है, बट आप इसको वेटेज दे सकते हो। रियान की बात करें तो रियान का फिफ्टी फिफ्टी सिनेरियो होगा, फिफ्टी फिफ्टी रेशियो अगर आप ग्रैंड लीग के अंदर लेना चाहो ले सकते हो, स्मॉल लीग में इग्नोर कर सकते हो। हेटमायर की यहाँ पर बात करें तो ये प्लेयर भी इंपॉर्टेंट है, ध्रुव भी ठीक है, अपने अश्विन भी बेस्ट प्लेयर है, इसको आपको वेटेज देना ही देना है। इसके अलावा शर्मा की बात करें तो इसको आप अपनी दो टीमों में से किसी एक टीम में वेटेज दे सकते हो। देन यहाँ पर तीन बॉलर्स में से बात करें तो आपको पता ही है तीनों के तीनों एकदम इंपॉर्टेंट प्लेयर है, जैसे ट्रेंट बोल्ट है, आवेश खान है, ये प्लेयर आपकी ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और युजवेंद्र चहल जो है यहाँ पर स्मॉल लीग के हिसाब से भी इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाता है, ठीक है। बाकी जैसे मैं टीम को एक्सप्लेन कर रहा हूँ वहां पर मैं और अच्छे से बता दूंगा कि मैं किस किस प्लेयर पर वेटेज दे रहा हूँ और किस किस प्लेयर पर वेटेज नहीं दे रहा हूँ और किसको यहाँ पर ड्रॉप कर रहा हूँ, ठीक है। तो वो सिंदूर भी देख रहे हो, साथ में कैप्टन वाइस कैप्टन किसको बनाऊंगा और दिल्ली से वेटेज किसको दे रहा हूँ। अब यहाँ पे बात करते हैं अपने प्लेटफॉर्म के बारे में जो है my eleven circle. My eleven circle आप सभी के लिए एक नया ऑफर जिसके अंदर यहाँ पर आप देख सकते हो जीरो कमीशन कॉन्टेस्ट।
यानी कि जो भी प्राइस होगा वो सभी लोगों में बढ़ जाएगा। ऐप अपनी तरफ से कोई भी कमीशन नहीं रखने वाला है। ऐसा ऑफर कोई दूसरा प्लेटफॉर्म यहाँ पर नहीं निकाल रहा है, तो एक बेहतरीन ऑफर है आप सभी के लिए। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, comment बॉक्स में पिन कर रखा है, जाके डाउनलोड करके कॉन्टेस्ट को ज्वाइन कर देना इससे पहले कि कॉन्टेस्ट फुल हो जाए, ठीक है। तो ध्यान रखना, एक बहुत बढ़िया ऑफर है। इसके अलावा आप सभी को पता ही है कि मिनिमम प्राइस जो होती है यहाँ पर एक करोड़ की होती होती है, तो सोचो मैक्सिमम प्राइस कितनी ज्यादा होगी, आप मैच के अंदर चेक करोगे तो आपको दिख जाएगी, ठीक है। इसके अलावा WIN20 coupon code अगर आप हमारा यूज करते हो तो यहाँ पर आपको मिलता है twenty percent real extra cash और साथ में आपको मिलेगा यहाँ पर पंद्रह सौ का कैश बोनस, ठीक है। तो वीडियो देख ही रहे हो तो जो टीम दिखाने वाला हूं उस टीम को यहां पर जाके ज्वाइन भी कर देना, ठीक है। तो यहां पर ध्यान से आप समझते हैं टीम को कि जो हम टीम बना रहे हैं वो किस तरीके की बना रहे हैं, उसके पीछे का क्या लॉजिक है। तो अगर आप टीम को देखोगे तो यहाँ पर आप देखो यशस्वी जायसवाल इंपॉर्टेंट प्लेयर है, मैंने बता ही दिया था इस प्लेयर को अपन टीम में लेने वाले हैं। लास्ट मैच में भी चौबीस रन की पारी खेली थी, छप्पन मैच के अंदर देखोगे तो सत्रह सौ सत्तासी रन है, तैंतीस का एवरेज है। हेड टू हेड के अंदर भी देख सकते हो यहाँ पर उनतीस का एवरेज है, एक सौ अठारह रन के हिसाब से। एट वेन्यू भी देखो नौ मैच के अंदर तैंतीस का एवरेज है, वेन्यू का भी काफी अच्छा एक्सपीरियंस है, तो प्लेयर को लेना ही है, ठीक है। इस प्लेयर को ड्रॉप करने का अपन रिस्क नहीं ले सकते हैं। और मेरे हिसाब से आप ग्रैंड लीग की किसी एक टीम के अंदर वाइस कैप्टन के तौर पर भी वेटेज आप दे सकते हो। देन यहाँ पर जोस बटलर की बात करें तो ये प्लेयर भी इंपॉर्टेंट है। अगर आप इसे जायसवाल को नहीं बना रहे हो तो और ज्यादा रिस्क लेना हो तो इसको आप क्या वाइस कैप्टन बना दो, जिसके होने के चांस थोड़े से कम है ग्रैंड लीग के अंदर, मैं इतना रिकमेंड नहीं करता हूँ। पर जो पंद्रह बीस टीम बनाते हैं उनको तो अलग अलग कैप्टन वाइस कैप्टन चाहिए, उसके लिए यहाँ पर बता रहा हूँ। बाकी मैं बताऊँ, मैं अपनी जो सिंगल टीम होगी उसके अंदर मैं दोनों यानी कि यशस्वी जायसवाल और जोस बटलर दोनों को वेटेज देने वाला हूँ। अगर इसकी भी बात करें तो टी ट्वेंटी के अंदर देखो लास्ट मैच में ग्यारह रन की पारी खेली थी, एक टी ट्वेंटी का देखो एक सौ सत्तर मैच के अंदर यहाँ पर रन देखो तो पाँच हजार तीन सौ इकतीस रन है, पैंतीस का एवरेज है। हेड टू हेड देखो ग्यारह मैच के अंदर तीन सौ तिरासी रन है, अड़तीस का एवरेज है। एट वेन्यू पे भी देखोगे तो सोलह मैच के अंदर छह सौ पंद्रह रन है और तैंतालीस का एवरेज है, बहुत ज्यादा एट वेन्यू के ऊपर, ठीक है, एवरेज। तो ये प्लेयर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और ट्रंप प्लेयर बनता है, ठीक है। देन यहाँ पर बात करें संजू सैमसन की, तो अभी प्लेयर को मैं आपको विकेट कीपर से मेरे हिसाब से बेहतरीन ये रहेगा, इसको अपन वेटेज देंगे। तो स्मॉल लीग के अंदर आप किसी में ड्रॉप कर सकते हो और किसी में रख सकते हो, दिल्ली से बना देना कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन हाँ मेन चीज ये है कि स्मॉल लीग के अंदर अपन ड्रॉप नहीं करेंगे, ठीक है। स्मॉल लीग के अंदर अपन वेटेज देंगे। लास्ट मैच के अंदर 82 रन की पारी खेली थी, पर वही है प्लेयर के परफॉर्मेंस के ऊपर डिपेंड करता है कि उसको लेना है कि नहीं लेना, और हर मैच के अंदर वो अच्छा करे ये जरूरी भी नहीं है, ठीक है। टी, अगर टी ट्वेंटी भी देखोगे तो एक सौ अड़तीस मैच के अंदर जो रन है वो तीन हजार छह सौ छियानवे रन है, तीस का यहाँ पर एवरेज है, ठीक है। और सिलेक्शन रेशियो यहाँ पर नाइन्टी परसेंट का, आप ड्रॉप करने का यहाँ पर रिस्क ले सकते हो, बहुत ज्यादा रिस्की हो जाएगा, ज्यादातर लोग सभी वेटेज देंगे और स्मॉल लीग के अंदर अपन सेलेक्ट करेंगे, लेकिन ग्रैंड लीग के अंदर रिस्क ले सकते हैं ड्रॉप करने का, ठीक है। हेड टू हेड का देखोगे तो दस मैच के अंदर दो सौ एक रन, पच्चीस का एवरेज है, थोड़ा सा कम है हेड टू हेड में। एट वेन्यू पे देखोगे तो अठारह मैच के अंदर चार सौ निन्यानवे रन, तैंतीस का एवरेज है, तो एट वेन्यू का यहाँ पर एक्सपीरियंस भी काफी अच्छा दिख रहा है, ठीक है। तो उस केस के अंदर आपको वेटेज देना ही है। नेक्स्ट प्लेयर की यहाँ पर बात करें रियान की, तो देखो रियान को यहाँ पर आपको वेटेज देना है कि नहीं देना है, मैं आपको रिकमेंड ये करूंगा कि स्मॉल लीग के अंदर तो वेटेज मत दो, ठीक है।
सिलेक्शन रेशियो देखो 62% का थोड़ा सा ज्यादा है, अगर 50 से कम होता तो यहाँ पर अपन स्मॉल लीग के अंदर भी वेटेज दे सकते थे, पर मेरे हिसाब से यार इस प्लेयर को वेटेज देने का कोई सेंस नहीं बैठता है स्मॉल लीग के अंदर। अपन इसको वेटेज देंगे ग्रैंड लीग के अंदर। अब ध्यान से समझो कि अपने पास जो सारे प्लेयर है, मैं सारे के सारे प्लेयर को तो वेटेज दे ही नहीं सकता हूँ ना, तो उसके अंदर मुझे रिस्क लेना होगा, तो मैं इसके ऊपर रिस्क ले रहा हूँ ड्रॉप करने का। बाकी मैं अपनी ग्रैंड लीग टीम के अंदर इसको वेटेज दूंगा, भले इसकी परफॉर्मेंस लास्ट मैच के अंदर तैंतालीस रन की थी। ऑल ओवर अगर टी ट्वेंटी देखो पिचासी मैच के अंदर उन्नीस सौ अड़तीस रन है, बत्तीस का एवरेज है। हेड टू हेड देखोगे तो आठ मैच के अंदर पिचहत्तर रन, दस का एवरेज है। देखो हेड टू हेड थोड़ा सा कम है, और एट ट्वेंटी पे भी देखो सात मैच के अंदर एक सौ पच्चीस रन, पच्चीस का एवरेज है, ठीक है। तो मतलब ये इसका ये हो गया कि कभी चलता है तो बहुत बढ़िया चल जाता है और कभी नहीं चलता तो नहीं चलता है, ठीक है। तो उसके इसके अंदर स्मॉल लीग में नहीं लेना है और ग्रैंड लीग के अंदर अपन इसको वेटेज दे सकते हैं। आगे बात करें नेक्स्ट प्लेयर की, जो कि थोड़ा सा रिस्की हो जाता है, सिमरन हेटमायर, ठीक है। तो यार ये प्लेयर बहुत रिस्की हो जाता है, इसको यहाँ पर मैं वेटेज देने के लिए रिकमेंड नहीं करूंगा। सिलेक्शन रेशियो पंद्रह परसेंट का भले ही है, मैं इसको थोड़ा स्किप कर सकता हूँ, मेरे हिसाब से इसको फ्लो में आते आते थोड़ा टाइम लग सकता है, तो अभी के तौर पर अपन स्किप करेंगे, अपने पास और भी अच्छे ऑप्शन है। एक सौ अट्ठावन मैच के अंदर देखोगे तीन हजार तीन सौ सैंतालीस रन, उनतीस का एवरेज बहुत कम है। एट ट्वेंटी पे भी देखो सात मैच के अंदर पैंसठ रन, दस का एवरेज है, बहुत कम है, ठीक है। इसलिए यहाँ पर प्लेयर को सीधा स्किप ही करना है, ये प्लेयर मैं अपनी टीम के अंदर नहीं रखने वाला हूँ। आगे बात करें यहाँ पर नेक्स्ट प्लेयर की, जो कि है यहाँ पर ध्रुव, ठीक है। ध्रुव की बात करूँ तो ध्रुव का भी मेरा रिकमेंडेशन नहीं रहेगा, आप इसको भी ड्रॉप कर सकते हो, इस पर वेटेज मत तो अपने पास और भी अच्छे ऑप्शन है, अपन उनके साथ में जाएंगे। तेईस मैच के अंदर देखो चार सौ चौबीस रन, पैंतीस का एवरेज। पेंडू पे भी देखोगे तो छह मैच के अंदर चौसठ, सोलह का एवरेज, ठीक है। बीस का यहाँ पर रन दिखा रहा है रिसेंट फॉर्म के अंदर, लेकिन कुछ ज्यादा खास भी नहीं है, ठीक है। स्ट्राइक भी देखोगे तो अच्छी खासी है, लेकिन वही है कि कभी चलता है कभी नहीं चलता है, तो ऐसे प्लेयर को अपन वेटेज नहीं दे सकते, उनको रिस्क नहीं ले सकते। ग्रैंड लीग के अंदर पंद्रह बीस टीमें मुझे लगता नहीं कि आप सभी बनाते भी होंगे, अगर आप बनाते हो तो comment करके बता देना कि भैया हम यहाँ पर पंद्रह से बीस टीमें बनाते हैं, ताकि मैं उसके हिसाब से भी एक्सप्लेन कर लूंगा। लेकिन मेरे को लगता है कि इतने ज्यादा कोई इन्वेस्टमेंट करता नहीं होगा, क्योंकि मैं पर्सनली नहीं करता हूँ। मैं तीन से चार टीमें लगा, लगाता हूँ और कभी कभी तो मैं सिर्फ स्मॉल लीग ही ज्वाइन करता हूँ एक टीम के साथ में, जब मुझे लगता है कि क्लीन स्वीप होगी, ठीक है। तो मैं आपको एक टीम भी देता हूँ और साथ में इंपॉर्टेंट प्लेयर भी बता देता हूँ। तो अगर मेरी ये बातें मानोगे तो डेफिनेटली प्रॉफिट होगा। और अपन जो टीम बनाएंगे वो सिंगल टीम के ऊपर फोकस रख के ही बनाएंगे। और अगर कहीं किसी प्लेयर पर डाउट होता है कि यार इस प्लेयर को लेना चाहिए बट जगह नहीं है, तो उस केस के अंदर ग्रैंड लीग की दूसरी टीम बना देंगे, तो किसी प्लेयर को हटा के उसको वेटेज दे देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से करेंगे तो बैलेंस टीम अपनी बन जाएगी। मतलब बैलेंस टीम कभी जीतती नहीं, बैलेंस से मेरा ये मतलब था कि हाँ अपनी जो जैसी रिक्वायरमेंट है वैसी टीम अपने को मिल जाएगी, ठीक है। अश्विन की यहाँ पर बात करें तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इसको स्किप करने की अपन गलती नहीं करेंगे। ये प्लेयर मोस्ट मतलब सेलेक्टर, मतलब इसको सेलेक्ट करना ही करना है, ठीक है। एक विकेट भले ही दिख रहा है, मेरे हिसाब से ये दो विकेट इस मैच के अंदर भी ले सकता है। एक सौ चौदह मैच के अंदर विकेट देखो एक सौ छह, एट ट्वेंटी पे देखोगे तो आठ मैच के अंदर आठ विकेट और हेड टू हेड देखो नौ मैच के अंदर नौ विकेट और तैंतीस का यहाँ पर इसका सिलेक्शन रेशियो है, ठीक है। तो कुल मिला के पॉइंट्स की काफी अच्छी है, मेंटेन भी है, वेटेज देना ही है। इसके बाद संदीप शर्मा की बात करें तो इसको आप इग्नोर कर सकते हो, ये मैं सिलेक्ट नहीं कर रहा हूँ। सिलेक्शन रेशियो भी इसका तेरह परसेंट के आसपास का लास्ट मैच के अंदर एक विकेट लिया था। ग्रैंड लीग के अंदर किसी एक टीम के अंदर वेटेज दे सकते हो रोटेट करने के लिए, बाकी मेरी सिंगल टीम के अंदर जो मैं बनाने वाला हूँ उसमें ये प्लेयर नहीं है। टी ट्वेंटी का भी देखोगे तो एक सौ सात मैच के अंदर आठ का इको है और एक सौ आठ यहाँ पर इसका विकेट सॉरी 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 हाँ अगर यहाँ पर ये आठ रन इको हाँ वापस बोल रहा हूँ मैं, ठीक है, एकदम क्लियर, यहाँ पर ध्यान से देखना। टी ट्वेंटी का देखोगे तो 107 मैच के अंदर आठ का इको है, काफी कम है, जो बढ़िया दिख रहा है, और 108 विकेट है, ठीक है। और एट ट्वेंटी पे थोड़ा सा कम है, सात मैच के अंदर सिर्फ चार विकेट है, तो इसीलिए यहाँ पर मैं ड्रॉप करने का रिकमेंडेशन दे रहा हूँ, इस पर यहाँ पर अपन इसको सेलेक्ट नहीं करेंगे, ठीक है। आगे बात करें अगले प्लेयर की, जो कि है यहाँ पर आवेश का। मैंने बताया था कि ग्रैंड लीग, ये सारे प्लेयर ग्रैंड लीग के हिसाब से ही है, स्मॉल लीग के लिए मेरा कोई भी रिकमेंडेशन आपके लिए नहीं रहेगा। छप्पन मैच के अंदर देखोगे तो छिहत्तर विकेट, एट ट्वेंटी पे देखो दो मैच के अंदर यहाँ पर तीन विकेट, और हेड टू हेड देखोगे तो तीन मैच के अंदर तीन विकेट, ठीक है। तो मेरा ये रिकमेंडेशन है कि प्लेयर पे आपको वेटेज देने की जरूरत नहीं है, इस प्लेयर को भी आप इग्नोर यहाँ पर कर सकते हो। आगे यहाँ पर बात करते हैं अगले प्लेयर की, ट्रेंट बोल्ट। ट्रेंट बोल्ट को यहाँ पर अपन वेटेज देंगे, ये प्लेयर इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये स्मॉल लीग के लिए भी इंपॉर्टेंट है और ग्रैंड लीग के लिए भी इंपॉर्टेंट है, तो इस प्लेयर को मैं अपनी टीम के अंदर शामिल कर रहा हूँ। लास्ट मैच में दो विकेट लिया था, इससे पहले भी देखोगे तो दो विकेट, और टी ट्वेंटी का देखोगे तो एक सौ उनतीस मैच के अंदर यहाँ पर एक सौ अड़सठ विकेट है। एट ट्वेंटी पे देखो चार मैच के अंदर चार विकेट, और हेड टू हेड अगर देखोगे तो नौ मैच के अंदर यहाँ पर पंद्रह विकेट, हेड टू हेड के अंदर नौ मैच के अंदर पंद्रह विकेट बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। ऑन एवरेज दो विकेट यहाँ पर बनता है पर मैच, तो वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। युजवेंद्र चहल के बारे में बता ही चुका हूँ कि इसको अपन वेटेज देंगे देंगे। तो यहाँ पर ग्रैंड लीग के अंदर आप चार बॉलर भी वेटेज दोगे तो भी चलेगा, जो मैं आपको बता रहा था कि ग्रैंड लीग के अलग अलग कॉम्बिनेशन यहाँ पर ट्राई करने पड़ेंगे। टी ट्वेंटी का यहाँ पर देखो इकतीस, एक सौ इकतीस मैच के अंदर यहाँ पर एक सौ उनासी यहाँ पर विकेट, हेड टू हेड देखो पंद्रह मैच के अंदर सोलह विकेट, और एट ट्वेंटी पे देखो ग्यारह मैच के अंदर चौदह विकेट, लास्ट मैच के अंदर देखोगे तो एक विकेट भी दिखाएगा। ये ट्रस्टेड प्लेयर है कि हाँ भाई एक से दो विकेट मिनिमम ये आराम से ले लेगा, उस केस के अंदर अपने को इसको वेटेज देना ही है। अब यहाँ पे बात करते हैं राजस्थान से बेंच प्लेयर और इंपैक्ट प्लेयर की कि कौन से प्लेयर है जिनको वेटेज देना है अगर खेलने के लिए आते हैं। तो बैट्समैन में से टॉम हो गया और ऑलराउंडर में से डोवेन हो गया, ठीक है। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट समझना इंपैक्ट प्लेयर कौन है, वो यहाँ पर बर्गर है, ठीक है। तो अगर ये खेलने के लिए आ रहा है डेफिनेटली आएगा, तो इसको आप वेटेज दे सकते हो ग्रैंड लीग के अंदर, ठीक है। तो यहाँ तक आप सीनियर समझ चुके हो। अब यहाँ पर दिल्ली की बात करते हैं। दिल्ली का मैंने एकदम क्लियर बताया है कि यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट ऊपर के तीन प्लेयर अगर ये आउट हो जाते हैं उसके बाद टीम कोलैप्स हो जाती है। कौन कौन से ध्यान से समझना, डेविड है, डेविड वार्नर, मिचेल मार्श और शाई होप, ठीक है। तो यार ये अगर आउट हो जाते हैं तो कहीं ना कहीं फिर टीम मेरे को ऐसा लगता है कि यहाँ पर मतलब खत्म हो जाती है, ठीक है। मेंस पर अपन एक काम करते हैं, एक बार आप सीनियर्स देखना कि यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन से है, ठीक है, ध्यान से सुनना। सबसे पहले तो डेविड वार्नर, इस प्लेयर पे आप ट्रस्ट कर सकते हो, जेन्युइन तरीके से सही खेलता है, ये जम के खेलता है, ट्रस्टेड प्लेयर है कि रन बनाई देगा। इसके अलावा जो दूसरा प्लेयर है वो यहाँ पर शाई होप है, ठीक है, इसके ऊपर भी आप ट्रस्ट कर सकते हो कि हाँ भाई ये प्लेयर खेलेगा तो जम के खेलेगा, थोड़ा सेफ खेल रहा है। इसके यहाँ पर मैंने परफॉर्मेंस यहाँ पर लास्ट मैच में देखी थी, आपने अगर नोटिस किया हो तो थोड़ा सेफ खेल रहा था कि हाँ यार विकेट नहीं गिरना चाहिए, भले ही थोड़े रन एग्रेसिव नहीं बन रहे हो, धीरे बन रहे हो तो कोई बात नहीं। तो ये चीजें मुझे अच्छी लगी, इसके ऊपर अपन ट्रस्ट कर सकते हैं कि हाँ भाई ये प्लेयर है, अगर अपनी टीम के अंदर लेंगे तो कुछ अच्छा ही करेंगे। तो ड्रीम टीम के अंदर ये प्लेयर आते हैं, इसलिए अपने को वेटेज देना है, ठीक है। लेकिन मेन सिनेरियो अगर आप देखोगे तो टीम को यहाँ पर देखो, जैसे कि अब आप, आप कहोगे जैसे मिचेल मार्श है, अपना ऋषभ पंत है वगैरह, ये सब प्लेयर भी तो बहुत अच्छे प्लेयर है, फिर इनको मैं वेटेज क्यों नहीं दे रहा हूँ, इसके पीछे का रीजन बताऊं। देखो ध्यान से समझो कि इनकी मैंने यहाँ पर देखिए कि यार ये जब खेलने के लिए आते हैं बहुत एग्रेसिव खेलते हैं, मतलब यूँ है कि आते ही मतलब चौके छक्के लग जाने चाहिए। तो उस केस के अंदर क्या होता है कि प्लेयर बहुत ज्यादा रिस्की बन जाता है, फिर मेरे को इतना रिस्क लेना सही नहीं लगता। तो इसलिए यहाँ पर मेरा आपका मेरा मेरा आपको रिकमेंडेशन होगा कि आप इस प्लेयर को अगर इग्नोर कर सको तो ज्यादा सही रहेगा। मतलब ऐसा नहीं कि लेंगे नहीं टीम के अंदर वेटेज देंगे, पर मैं आपको सीनियर बता रहा हूँ कि ग्रैंड लीग के अंदर ड्रॉप करने का रिस्क ले सको तो ले लेना। इसके अलावा इंपैक्ट प्लेयर जो होगा वो जैसे लास्ट मैच के अंदर जो आ रहा था यहाँ पर अभिषेक आ रहा था तो वो इंपैक्ट प्लेयर है। ये थोड़ा सा यहाँ पर इसलिए है कि इस काइंड ऑफ मान लो कि अगर फर्स्ट इनिंग के अंदर दिल्ली यहाँ पर बैटिंग करती है तो यहाँ पर फिर ईशान किशन टीम के अंदर होगा, ठीक है, या फिर हो सकता है ईशान किशन टीम के अंदर हो और अभिषेक यहाँ पर इंपैक्ट प्लेयर हो, ठीक है। तो ये दोनों थोड़े बहुत चेंज हो सकते हैं, इसलिए मैं यहाँ पर चेंज किया है। बाकी यहाँ पर मैं आपको मैच से पहले लाइनअप के टाइम पर बता दूंगा कि क्या सिनेरियो बन रहा है। इसके अलावा यहाँ पर बात करें अक्षर पटेल है, सुमित वगैरह सारे जो भी प्लेयर है उनके ऊपर जाके डिस्कस करेंगे, तभी बता दूंगा कि मैं टीम में शामिल कर रहा हूँ या फिर नहीं, ठीक है। तो दिल्ली की टीम को थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हुए बात करते हैं तो सबसे पहले डेविड वार्नर ट्रस्टेड प्लेयर है, रन अच्छे खासे बनाता ही है। लास्ट मैच में उन्नीस रन की पारी थी, 95% का सिलेक्शन रेशियो है, जम के खेलता है। अपने को अपनी टीम के अंदर प्लेयर को वेटेज देना ही है। 125 मैच के अंदर देखोगे तो 4550 रन है, इकतालीस का एवरेज है। हेड टू हेड देखो सात मैच के अंदर 303 रन, 50 का एवरेज। एट वेन्यू पे भी देखोगे तो एक मैच के अंदर यहाँ पर सैंतीस रन दिखा रहा है, जो कि ठीक ही है, ठीक है। सैंतीस रन यहाँ दिखा रहा है, एवरेज हो गया, वो बात बराबर ही है, ठीक है। तो मेन सीधे प्लेयर को स्किप नहीं करना है, अपनी टीम के अंदर वेटेज देना है। इसका मिचेल मार्श कह रहे हैं, मिचेल मार्श अभी एग्रेसिव मोड पे खेल रहा है, जम के खेल रहा है, जिसकी वजह से विकेट जल्दी गिर रहा है। लास्ट मैच भी देखोगे तो सिर्फ बीस रन की इसकी पारी है। टी ट्वेंटी का देखो छियासठ मैच के अंदर सोलह सौ तैंतीस रन, इकतीस का एवरेज। और यहाँ पर हेड टू हेड के अंदर देखोगे तो एक मैच के अंदर यहाँ पर 89 रन की इसने पारी खेल रखी है, जिसकी वजह से ये प्लेयर इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर देखोगे तो इस प्लेयर को मैं अपनी स्मॉल लीग की टीम के अंदर वेटेज दे रहा हूँ, लेकिन मैंने आपको एक सिनेरियो बता दिया है कि 94% का इसका सिलेक्शन रेशियो था मिचेल मार्श का। इसके हिसाब से आप ग्रैंड लीग में ड्रॉप करने का रिस्क ले सको तो ले लेना, स्मॉल लीग के अंदर रिस्क नहीं ले सकते, क्योंकि मैंने बताया ना जम के खेल रहे हैं ये। इसके अलावा साई होप की बात करें, लास्ट मैच में देखा था बहुत बढ़िया खेल रहा था, मतलब जल्दी विकेट इसका नहीं, मतलब ये है कि जम के खेल रहा था धीरे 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 कि भाई हाँ यार बढ़िया रन बनाएंगे आराम शांति से। तो ऐसे प्लेयर मुझे पर्सनली पसंद आते हैं और टीम में लेने की भी होती है, तो इन प्लेयर को अपन वेटेज देने वाले हैं। फोर्टी सिक्स परसेंट का सिलेक्शन रेशियो, सिलेक्शन रेशियो भी बहुत कम है इसका, क्योंकि लोगों को इसके बारे में नॉलेज ही नहीं है, जो मैं आपको बता बता रहा हूँ ये कि किस तरीके से ये खेलता है, जिसकी वजह से मैं इसको वेटेज दे रहा हूँ। तो इसके ऊपर दो वेटेज, जैसे मिचेल मार्श उसको ड्रॉप कर दो, नाइन्टी फाइव परसेंट का सिलेक्शन रेशियो। स्मॉल लीग में ड्रॉप नहीं करना, ग्रैंड लीग की किसी टीम के अंदर ड्रॉप करने का रिस्क आप ले सकते हो, ठीक है। टी ट्वेंटी भी देखोगे तो इकहत्तर मैच के अंदर अठारह सौ बीस रन है, अट्ठाईस का यहाँ पर इसका एवरेज है। टोटल सिनेरियो देखोगे तो बढ़िया ही यहाँ पर दिख रहा है। आगे बात करें नेक्स्ट प्लेयर की, ऋषभ पंत, इसको यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हैं। अब देखो अगर आप उधर से संजू सैमसन को ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो तो फिर आपको एक प्लेयर को लेना ही है, तो इसको ले लेना। पर टोटल मैं आपके ऊपर डिपेंड करता हूँ, ये सिर्फ ग्रैंड लीग के अंदर ट्राई करना, बाकी मैं संजू सैमसन के साथ में जाऊंगा स्मॉल लीग के अंदर, एकदम क्लियर बता रहा हूँ, ठीक है।
इसका अगर आप देखो 107 मैच के अंदर तीन हज़ार अट्ठावन रन और 33 के यहाँ पर एवरेज है। रिसेंट फॉर्म भी देखोगे तो यहाँ पर अड़तीस रन है, इकसठ परसेंट के यहाँ पर अड़तीस नहीं अठारह रन है, सॉरी वह अठारह है ये। और सिलेक्शन रेशियो भी सिक्सटी वन परसेंट के आसपास का कम ही है। पर मैंने बता दिया ना ये प्लेयर बहुत एग्रेसिव खेल रहा है जिसकी वजह से विकेट वगैरह गिर रहा है। मेरे को लगा था शायद इतना अच्छा नहीं खेल पाए, लेकिन परफॉर्मेंस काफी तगड़ी दे रहा है, ठीक है। आते इतना एग्रेसिव खेलना हर कोई प्लेयर नहीं कर पाता है, बहुत ही कम प्लेयर यहाँ पर ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्लेयर की यहाँ पर बात करें रिक्की की, तो यार इसको भी इतना रिकमेंड नहीं करूंगा, इसको यहाँ पर आप सीधा ड्रॉप कर सकते हो। मैं अपनी टीम के अंदर शामिल करने के लिए इसको रिकमेंड नहीं करूंगा, आप इसको ड्रॉप कर सकते हो, ठीक है। इसको वेटेज यहाँ पर आप मत देना। आगे बात करें नेक्स्ट प्लेयर की स्टब्स की, यार इस प्लेयर को मैं कुछ खास रिकमेंडेशन नहीं देने वाला हूँ। सैंतालीस मैच के अंदर यहाँ पर देखोगे तो एक हज़ार तैंतालीस रन इकतीस का एवरेज है। वही है कि वेटेज मत दो ना ग्रैंड लीग के अंदर ना स्मॉल लीग के अंदर, मतलब दिल्ली की टीम से कोई ज्यादा खास प्लेयर है ही नहीं है, ठीक है। अक्षर पटेल जो है वो इंपॉर्टेंट प्लेयर हो गया, जैसे मैंने बोला खास प्लेयर नहीं अक्षर पटेल आ गया, भाई खास प्लेयर भी है, ऐसा नहीं कह रहा हूँ सारे बेकार है, बट अपने को जो ग्यारह प्लेयर की टीम बनानी है तो अपने को सिर्फ ग्यारह प्लेयर ही चाहिए, उससे ज्यादा प्लेयर को अपने को सोचने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ग्यारह प्लेयर की ही टीम बनती है और उसमें से फिर अपने को एक को कैप्टन बनाना और एक को वाइस कैप्टन बनाना है, एकदम क्लियर, ठीक है। टी ट्वेंटी का देखो एक सौ पंद्रह मैच के अंदर चौदह सौ चौबीस रन बाईस का एवरेज है और हेड टू हेड देखो दस मैच के अंदर तिरपन रन सात का एवरेज है, थोड़ा सा कम है। मैन विकेट भी देखने वाला, दस मैच के अंदर यहाँ पर सात विकेट और यहाँ पर एट वेन्यू पे देखो दो मैच के अंदर एक विकेट और यहाँ पर टी ट्वेंटी का देखो एक सौ पंद्रह मैच के अंदर इक्यानवे विकेट, ठीक है। सेवेंटी फाइव परसेंट का सिलेक्शन रेशियो है, भाई बहुत बढ़िया खेलता है। लास्ट मैच के अंदर भी देखोगे तो इक्कीस रन की पारी खेली थी, लेकिन इस मैच के अंदर मुझे लग रहा है कि विकेट भी ले सकते हैं, इसलिए अपन इसको वेटेज देंगे, ठीक है। आगे बात करें अगले प्लेयर की जिसको टीम में नहीं लेना है, वो है यहाँ पर सुमित कुमार, ठीक है। मैं पर्सनल रिकमेंडेशन दे रहा हूँ, प्लेयर को वेटेज मत दो, आप इग्नोर कर सकते हो प्लेयर को, ठीक है। मतलब दिल्ली की टीम माना कि अच्छी है, ऐसी बात नहीं है कि बहुत ज्यादा वीक है, लेकिन इस पिछले सीजन में तो फिर भी ठीक थी, लेकिन अभी मतलब ज्यादा वेटेज आपको नहीं देना है, ठीक है। इस मैच के अंदर तो यहाँ पर आ, कोई खास मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा कि दिल्ली की टीम से यहाँ पर आप वेटेज दो, आप सीधा राजस्थान की टीम से ज्यादा वेटेज देके भी जीत सकते हो, ठीक है। और जीतना है सीरियस हो तो वेटेज दे दो। देन आप अभिषेक की बात करें, लास्ट मैच के अंदर इसने बत्तीस रन की पारी खेली थी, वेल एंड गुड थी, वो काफी अच्छी थी, लेकिन स्मॉल लीग में नहीं लेना है। स्मॉल लीग में क्लियर बता रहा हूँ मत लेना, ग्रैंड लीग की किसी एक टीम के अंदर ट्राई कर सकते हो। पॉइंट्स देखोगे तो दस मैच के अंदर यहाँ पर देखो इक्कीस रन ये बहुत कम है, ठीक है। हेड टू हेड भी यहाँ पर कम है, सिलेक्शन रेशियो भी चार परसेंट है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इस प्लेयर को टीम में शामिल नहीं करना है। कुलदीप यादव ये इंपॉर्टेंट प्लेयर है, शुरू में बता दिया था, मेरे हिसाब से एक से दो विकेट लेगा, डेफिनेटली गेम चेंजर ही हो सकता है। इसको अपने को वेटेज देना, लास्ट मैच में दो विकेट लेते, इस मैच के अंदर भी ये विकेट लेने का चांस रखेगा। अस्सी मैच के अंदर देखोगे तो अस्सी विकेट है, हेड टू हेड देखो आठ मैच के अंदर आठ विकेट है, एट वेन्यू देखो चार मैच के अंदर तीन विकेट है, एटी टू परसेंट का सिलेक्शन रेशियो, सिलेक्शन रेशियो बहुत ज्यादा है क्योंकि परफॉर्मेंस इसकी अच्छी है, टीम में लेना ही है, ग्रैंड लीग में भी लेना और स्मॉल लीग के अंदर भी लेना है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट बात करें अपनी खलील अहमद की, तो यार इसको अपन इतना कुछ खास वेटेज नहीं देने वाले हैं, मैं रिकमेंड यहाँ पर नहीं करूंगा। ग्रैंड लीग के अंदर किसी एक टीम के अंदर आप वेटेज दे सकते हो, यहाँ पर आपको दो विकेट दिख तो जरूर है, लेकिन मेरे को लग रहा है इस मैच के अंदर इसके विकेट नहीं हो, ठीक है।
अगर ये फर्स्ट इनिंग के अंदर दिल्ली यहाँ पर बैट, बैटिंग सॉरी बॉलिंग करती है तो उस केस के अंदर अपन इसको टीम में ले सकते हैं। बाकी सेकंड इनिंग के लिए मेरा कुछ खास रिकमेंडेशन नहीं होगा। टी ट्वेंटी भी देखोगे तो अड़सठ मैच के अंदर देखो अट्ठानवे यहाँ पर विकेट है, हेड टू हेड देखो पांच मैच के अंदर चार विकेट, हेड टू हेड देखो पांच मैच के अंदर यहाँ पर आठ विकेट। सिंदूर यहाँ पर देख रहे हो ना किस तरीके से चल रहा है कि प्लेयर अच्छा है, पर स्मॉल लीग के लिए मेरा रिकमेंडेशन नहीं रहेगा। मेन जो मेरा रिकमेंडेशन रहने वाला है वो एज अ ग्रैंड लीग के लिए रहेगा, ठीक है, कि ग्रैंड लीग की टीम के अंदर अपन इसको वेटेज देंगे। देन यहाँ पर बात करते हैं बेंच प्लेयर से, कुछ एक्स्ट्रा ऐसे प्लेयर जो अगर खेलने के लिए आते हैं तो उन पे वेटेज देना है। तो कौन कौन है यहाँ पर, एक तो जैक हो गया बैट्समैन में से, और एक इंपैक्ट प्लेयर हो जाएगा जो कि ईशांत शर्मा है, जो कि मैंने आपको बता दिया। अभिषेक और इन दोनों में चेंज कर देना, जो भी हो वो मैं आपको टॉस के टाइम पे बता दूंगा, ठीक है। हो सकता है वो भी इंपैक्ट में आ जाए और ये खेलने के लिए आ जाए, ठीक है। सिनेरियो जो भी होगा अपन टॉस के टाइम पे देख लेंगे। मैं आपको दोनों प्लेयर के बारे में बहुत अच्छा सा बता दिया, ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ठीक है। और इसी के साथ में बॉलर्स में से रिचर्डसन अगर खेलने के लिए आता है तो डेफिनेटली इसको भी अपने को वेटेज देना है, ये भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, अगर खेलने के लिए आता है तो इंपॉर्टेंट देना है, ठीक है, बाकी यहाँ पर नहीं, ठीक है। अब यहाँ पर बात करते हैं अपनी सबसे इंपॉर्टेंट टीम की कि अपन जो टीम बना रहे हैं वो किस तरीके से बना रहे हैं और उसके पीछे का क्या लॉजिक है, ठीक है। तो टीम को यहाँ पर आप ध्यान से समझना कि अगर आप देखोगे, लेकिन हाँ एक सेकंड, टीम को देखने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट My11Circle App को डाउनलोड नहीं किया तो जल्दी से डाउनलोड करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, कमेंट से पिन कर रखा है, नो कमीशन कॉन्टेस्ट भी है, जाके ज्वाइन कर लेना। टीम ये आपको दे ही रखी है, इसी टीम को जाके ज्वाइन कर लो। और बहुत बड़े बड़े ऑफर चलते हैं, मिनिमम एक करोड़ के प्राइस मनी तो यहाँ पर होते ही है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर टीम को अगर आप नोटिस करोगे तो विकेट कीपर से जोस बटलर ले रखा है, संजू सैमसन ले रखा है, शाई होप को मैंने यहाँ पर वेटेज दे रखा है, ठीक है। आपके पास काफी अच्छे यहाँ पर ऑप्शन है। देन बैट्समैन से बात करूँ जैसे जायसवाल है और डेविड वार्नर है। ऑलराउंडर से यहाँ पर मैं बात करूँ तो यहाँ पर अपने पास अश्विन है, मिचेल मार्श है, अक्षर पटेल है। बॉलर से यहाँ पर मैं बात करूँ तो ट्रेंट बोल्ट है, युजवेंद्र चहल है, कुलदीप यादव है, ठीक है। मेरे हिसाब से इस टीम के अंदर ज्यादा कुछ अपने को देखने की जरूरत नहीं, मैं राजस्थान के फेवर में टीम बनाऊंगा और फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जाके फॉलो कर देना, फेक चैनल को फॉलो मत करना, ठीक है। फाइनल टीम आपको मेरे से पहले वही मिल जाएगी, इस टीम के अंदर अगर कोई भी चेंज होता है मैं आपको बता दूंगा। बाकी मेरा आप सभी से सवाल है कि आपके हिसाब से इस टीम के अंदर क्या चेंजेस करना चाहिए या फिर आपकी इलेवन प्लेयर की टीम कौन सी होगी, comment करके जरूर बताना। कैप्टन वाइस कैप्टन भी यहाँ पर जरूर देख लेना एक बार। यशस्वी जायसवाल को मैं एज ए कैप्टन के तौर पर वेटेज दे रहा हूँ, जो थोड़ा रिस्की प्लेयर बना रहा हूँ, और मिचेल मार्श को मैं एज ए वाइस कैप्टन तौर पर वेटेज दे रहा हूँ, ठीक है। तो मेरा सवाल सीधा आपसे रहने वाला है कि आप इस टीम के अंदर क्या चेंजेस करना चाहोगे, कैप्टन वाइस कैप्टन किसको बनाओगे, मुझे comment करके जरूर बताना, ठीक है। वीडियो के आखिर में मैं बस यही कहना चाहूंगा, इस खेल में आदर लगना या आर्थिक जोखिम संभव है, जिम्मेदारी से खेलें।